आज हम बात करेंगे अगर आपने IGNOU में न्यू एडमिशन लिया है July 2024 सेशन में और आपको IGNOU से रिलेटेड कोई भी समस्या रहता है, जैसे कि अगर आपको किताबों से रिलेटेड कोई समस्या है, एडमिशन से रिलेटेड कोई समस्या है, या फिर एग्जाम के बारे में कुछ पूछना है, या फिर असाइनमेंट के बारे में आपको कुछ पूछना है, या फिर प्रैक्टिकल के बारे में आपको पता करना है, तो इन सब सवालों का आप ऑफिशियली रूप से जवाब IGNOU से कैसे पा सकते हैं, यानी कि IGNOU से रिलेटेड आपको कोई भी समस्या है तो उसका समाधान आप IGNOU के तरफ से कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आज मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU के सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। IGNOU में अगर किसी भी छात्रों के साथ कोई भी समस्या रहता है तो IGNOU जो है उसका समाधान खुद से करता है और उसके लिए IGNOU ने एक स्पेशल पोर्टल बना रखा है जहां पर आप अपना Complaint रजिस्टर करवा सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, इस वाले पेज पर आ जाना, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद जो IGNOU का Complaint portal है उसके बारे में सभी जानकारी आपको हिंदी में देखने को मिल जाएगा, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर उस Website का लिंक भी मिल जाएगा जहां पर आप Complaint को रजिस्टर करवा सकते हैं। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे या फिर नीचे करेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि ये है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये IGNOU का ऑफिशियल Website ओपन हो जाएगा। अगर IGNOU से रिलेटेड आपको कोई भी समस्या रहता है तो ये Website है igram dot ignou dot A C dot in, इस पर आपको अपना Complaint रजिस्टर करवाना होगा। तो इसका जवाब जो है वो आपको IGNOU के तरफ से ही दिया जाएगा, यानी कि जो आपका समस्या है उसका समाधान IGNOU के तरफ से किया जाएगा। जिसके लिए सबसे पहले आप अपने Complaint का कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे कि जैसे कि अगर आपको डिग्री डिप्लोमा से रिलेटेड कोई समस्या है तो इस पर क्लिक करेंगे। असाइनमेंट के बारे में आपको कुछ पूछना है या फिर कोई समस्या है तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो फिर यहाँ पर आपसे सब्जेक्ट पूछा जाएगा कि जैसे कि क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड कोई समस्या है या फिर असाइनमेंट का आपका नंबर अपडेट नहीं हुआ है या फिर असाइनमेंट के लास्ट डेट को लेकर के आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। और ऐसे ही अगर आपको study material किताबों के बारे में कुछ पूछना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पर क्लिक करते हैं तो फिर आपको यहाँ पर बताना होगा, जैसे कि अगर आपको study material नहीं मिला है तो not received वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपको इनकम्प्लीट सेट मिला है, जैसे कि आपके पास आठ सब्जेक्ट है लेकिन चार ही बुक्स मिला है तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। गलत मीडियम का किताब आ गया है तो ये सिलेक्ट करेंगे। और भी यहाँ पर कई ऑप्शन दिए गए हैं। ऐसे ही मान लीजिए कि अगर आपको और कोई समस्या है तो उसके लिए यहाँ पर हर तरह के जो कैटेगरी है वो बनाए गए हैं। एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोई समस्या है तो इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर इसमें जितने भी ऑप्शन रहते हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं कितने सारे दिए गए हैं। ऐसे ही मान लीजिए कि आपको यहाँ पर फ्रेश एडमिशन से related re admission, re registration, online admission, duplicate I card हो गया, या फिर यहाँ पर आपका कॉन्वोकेशन हो गया, या फिर चेंज ऑफ प्रोग्राम, या फिर नेम करेक्शन, या फिर एड्रेस करेक्शन, कोई भी हो गया तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर आपको study material नहीं मिला है तो study material पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप not received select करेंगे तो आपका जो भी समस्या है आप देख लीजिए कि वो कौन से कैटेगरी में आता है। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर आपसे और भी कुछ डिटेल्स पूछा जाएगा, जैसे कि आपके रीजनल सेंटर का क्या नाम है, आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। रीजनल सेंटर का नाम आपका जो एडमिशन का एप्लीकेशन फॉर्म है ऊपर ही लिखा होगा। फिर आपका जो इनरोलमेंट नंबर है यहाँ पर डालेंगे। IGNOU में जो आपका रजिस्टर नाम है यहाँ पर डालेंगे और IGNOU से आप कौन सा प्रोग्राम कर रहे हैं या फिर कौन से प्रोग्राम में आपने एडमिशन लिया है वो आप यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। फिर जो आपका IGNOU में रजिस्टर ईमेल आईडी है यहाँ पर डालेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे और आपका क्या सवाल है वो आप यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे, डिटेल में लिख देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर पहले से लिख के रखा था, इसको मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। उसके बाद जैसे कि कोई भी समस्या है उससे रिलेटेड अगर आप यहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहते हैं, फोटो अटैच करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और जहां पर भी आपने उसको रखा है उसको आप पिक कर सकते हैं। तो जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट है या फिर प्रॉब्लम से रिलेटेड कुछ दिखाना चाहते हैं आप स्क्रीनशॉट के माध्यम से या फिर पीडीएफ के माध्यम से, तो वो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। इसका साइज जो है पाँच एमबी से कम रहना चाहिए और ये जो है JPG format, doc format, Excel format या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में रहना चाहिए। और सभी डिटेल्स को डालने के बाद जैसे आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप वाकई में सबमिट पर क्लिक करना चाहते हैं, यानी कि सबमिट करना चाहते हैं Complaint को, तो आप यहाँ येस पर क्लिक कर देंगे। फिर इस तरीके से बताया जाएगा Grievance सबमिटेड सक्सेसफुली, इसका मतलब यह है कि जो Complaint है आपका सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है। फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद क्या रहता है कि जो आपने ईमेल आईडी दे रखा है उसको आप ओपन कीजिए, तो इस तरीके से आपको एक ईमेल आएगा जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको मैं ओपन करता हूँ तो इसमें आप देखेंगे तो एक Grievance सबमिशन टोकन यानी कि जीएसटी नंबर लिखा हुआ रहता है जो कि ये रहता है। इसको आप कॉपी कर लीजिए और आपने जो भी डिटेल्स दिया, आपका जो भी सवाल रहता है वो यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। जो आपने Complaint रजिस्टर करवाया उसका स्टेटस आप यहाँ से देख सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो जीएस टोकन नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे और यहाँ गेट स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो इसका जो भी स्टेटस रहता है यहाँ पर आपको दिखा दिया जाता है। जैसे कि स्टेटस में यहाँ पर देख सकते हैं पेंडिंग लिखा हुआ है क्योंकि इसको मैंने अभी ही सबमिट किया है। और यहाँ पर आप जो भी सवाल पूछते हैं या फिर जो भी आपका प्रॉब्लम रहता है उसका जो भी सॉल्यूशन रहता है यहीं पर आपको लिख करके बताया जाता है, यानी कि आपका जो समस्या था उसको ठीक कर दिया गया है। तो इस तरीके से IGNOU से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो तो यहाँ पर आप अपना Complaint रजिस्टर करवा सकते हैं और पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।